वृश्चिक राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, मेरा कहा एक एक शब्द सौ प्रतिशत सच है, इसे कोई झूठा साबित नहीं कर सकता है। जी हां दोस्तों, और आज के इस वीडियो में हम आपको जो सच्चाई बताने वाले हैं, सच सुनकर आप अपनी आंखों से आंसू रोक नहीं पाओगे, इस बात की फुल गारंटी है दोस्तों। आज शाम के पांच बजे के बाद आप सुबह के जीवन में बहुत ही बड़ा चमत्कारी घटना घटने वाली है। आप सभी के कुंडली को देखते हुए इस वीडियो का निर्माण किया गया है। आपकी कुंडली में जो शुभ योग बने हैं, जो शुभ ग्रह गोचर बने हैं, उनके अनुसार आज शाम के पांच बजे के बाद से आपका जीवन में पूरी तरह से बदलने वाला है। एक शब्दों में कहें तो अचानक आप सभी की किस्मत आज शाम से पलटने वाली है। लेकिन दोस्तों, वह कहते हैं ना, मौके पर चौका जो इंसान मार देता है वह अपने जीवन में हमेशा तरक्की और कामयाबी को ही हासिल करता है। बस इसी तरह आपको आज शाम के पांच के बाद अपने जीवन में कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। इसके बारे में हम आपके पूरे विस्तार से बताएंगे। बस आप आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा दोस्तों, और हमारी बातों में सत्यता कूट कूट कर भरी हुई है, क्योंकि हमने इस वीडियो में वह सभी जानकारियां दिए हैं जो आपकी सभी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हमने आपकी कुंडली का आकलन किया है और देखा है कि आप कौन-कौन से परेशानियों से जूझ रहे हैं और कौन-कौन सा मुसीबत आप सभी के जीवन में चल रहा है। लेकिन दोस्तों, अब आप चिंता न करें, आपके जीवन से सभी प्रकार की चिंता और मुसीबत समाप्त हो जाएंगे आज के इस वीडियो को देखने के बाद। जी हां दोस्तों, यदि हमारा एक भी बात गलत निकला तो मैं जीवन भर गुलामी करूंगा, यह वचन देता हूं। लेकिन हमारा बस इतना सा शर्त है कि आप वीडियो में जो भी बात सुन अपने जीवन में उसे उपयोग करें और ध्यान से अंत तक वीडियो को सबसे पहले देखना है दोस्तों, और जो जो बात आपको बताएंगे उसे समझना है, और फिर आप सभी का जीवन नहीं बदले तो कहना हम पूरी गारंटी के साथ कहते हैं, आज शाम के पांच के बाद आप सभी का जीवन एक बार फिर से हीरे की तरह चमकने वाला है। आपकी किस्मत अब एक नई उड़ान भरेगी। अब जीवन एक बार फिर से आपका बदलने वाला है और इसे बदलने से कोई रोक नहीं सकता। बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, वह सभी सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर यदि नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा, जिससे माता रानी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, चलिए अब आप सभी को बताते हैं। दोस्तों, जीवन में मौका भगवान सबको देते हैं, लेकिन मौका जिसको देते हैं उसके ऊपर भगवान का जिम्मेदारी भी होता है। वह उसका पालन यदि नहीं करता है तो वह मौका उनके हाथ से चला जाता है।
और यह समय भी आपके हाथ में बहुत बड़ा मौका आने वाला है। इसके लिए आपको कुछ चीजों का कुछ ऐसी चीज है जिन्हें अपने जीवन काल से आपको निकाल कर फेंक देना है और कुछ ऐसी चीज है जिनको आपको अपने जीवन में रखना है, यानी कि अपने ही पास रखना है। बस यह एक चीज अपने जेब में रख लो। अगर आप इस चीज को अपने जेब में रख लेते हैं तो आपका जीव हमेशा पैसों से भरा रहेगा और आप पैसा गिनते गिनते थक जाओगे। जी हां, आप बिल्कुल ही सही सुन रहे हैं। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो एक बार इस वीडियो को पूरा देखिए और इस चीज को अपने पास रख लीजिए, फिर आप रंक से राजा बन जाएंगे और आपके पास आपके पैसा गिनने का समय तक नहीं बचेगा। आपके पास पैसा पानी की तरह बहकर आएगा और आपके दुश्मन हैरान हो जाएंगे, क्योंकि अब आपका किस्मत हीरे से भी तेज चमकेगा और आप पैसा गिनते गिनते थक जाओगे। अब आपका हर सपना सच होगा, क्योंकि अब आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है। आपके कुंडली में ऐसा चमत्कार होगा जिसे देखने के बाद आप हैरान हो जाएंगे। और बता दें कि अब आपके दुखों का अंत होगा, क्योंकि अब आपके ऊपर माता पार्वती का आशीर्वाद पड़ चुका है। अब आपके रोने धोने का समय गया, अब आप सिर्फ और सिर्फ खुशियां मनाएंगे। तो आखिर वह एक चीज क्या है जिसे आप अपने अपने जेब में रख लेंगे तो आप पैसा गिनते गिनते थक जाओगे? आगे इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही अगले 4 दिनों के अंदर आपके घर में एक अजीब घटना होगी और बता दें कि अगर यह भविष्यवाणी गलत हुई तो पूरे 11 लाख का जुर्माना दूंगा। जी हां, आज तक मेरा भविष्यवाणी गलत नहीं हुआ है, क्योंकि हम जो भी जानकारी देते हैं वह सभी जानकारी आपके ग्रह गोचर पर आधारित रहता है। मेरा भविष्यवाणी पत्थर का लकीर है जो कि कभी भी गलत नहीं हो सकता और इस बात का मैं 100% गारंटी के साथ कह सकता हूं। आज का वीडियो जो नहीं देखेगा वह महामूर्ख होगा, क्योंकि ऐसा वीडियो बहुत ही छानबीन के बाद बनाते हैं। और अगर एक बार आप इस वीडियो को मिस कर देते हैं तो दोबारा आपको ऐसा वीडियो देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इस प्रकार का मौका बार बार नहीं आता है। और आज का वीडियो जो शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा वह मालामाल हो जाएगा। बता दें कि आपके घर में एक बहुत बड़ी और चमत्कारी घटना होने वाली है और यह घटना आपको राजा बना देगी। जी हां, यह घटना साक्षात देवी का रूप होगी, लेकिन आने वाले 4 दिनों के अंदर आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी होगी। कौन सी सावधानियां बरतनी होगी और आने वाले 4 दिनों के अंदर वह कौन सी घटना होगी जो कि आपके पूरे जीवन को बदल कर रख देगी, सारी बातें आगे हम वीडियो में विस्तार से बताएंगे। लेकिन उसे जानने से पहले जितने भी गणेश जी के सच्चे भक्त हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, वह अपने प्यारे हाथों से इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश से 3 बार अवश्य लिखे, जिससे गणेश जी का आशीर्वाद आपके ऊपर सदैव बना रहेगा।
आने वाले चार दिनों के अंदर आपके घर में जो घटना होने वाली है, वह घटना यह है कि आपके घर में एक देवी सांप का रूप लेकर आपके घर आएगी और आप उसे सांप को मामूली सांप समझने की भूल ना करें। वह कोई मामूली सांप नहीं, बल्कि साक्षात माता लक्ष्मी का रूप होगी और यह सांप आपको रंग से राजा बना देगी। अगर आने वाले चार दिनों के अंदर आपके घर में कोई सांप दिखाई देता है या फिर निकलता है तो उसे मारने की कोशिश ना करें, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। उसे प्रणाम करके जाने दें और वह सांप देवी का रूप लेकर आपके घर में पिछले सात सालों से रह रही है और इस बात का आपको जरा सा भी कानो कान खबर नहीं है। यहां तक कि आपकी रक्षा भी यह देवी कर रही है। कई बार आप बुरे से बुरे स्थिति में फंसते थे, लेकिन यह देवी आपको हर समस्याओं से निकाली है। कई बार तो आप मरते मरते बचे हैं और इसका कारण माता लक्ष्मी है, जो कि आपकी रक्षा पिछले सात सालों से कर रही है। बता दें कि ऊपर वाले का दो बड़ा फैसला आ गया है। जी हां, आप बिल्कुल ही सही सुन रहे हैं। ऊपर वाले ने आपके लिए दो बड़े फैसले भेजे हैं। यह फैसला आपके जीवन को बदल देगा। आपने जिस चीज के लिए मेहनत किया था, अब वह सारी चीज आपको मिलने वाली है। यूं कहें तो अब आपकी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है, क्योंकि कहते हैं कि भगवान के घर देर है परंतु अंधेर नहीं। ठीक इसी प्रकार आप जिस चीज के हकदार थे, अब वह चीज आपको मिलने वाला है। जिस चीज के लिए आपने दिन रात मेहनत किए थे, खून पसीना बहाया था, अब वह चीज आपके कदमों में होगी। जी हां, अब आपके दुश्मनों का आंखें खुली की खुली रह जाएगी, क्योंकि अब आपका किस्मत सोने के रथ पर सवार होने जा रहा है। यूं कहें तो अब आप राजा बनने वाले हैं। अब आप राजा बनने की तैयारी कर लीजिए। अब आपके रोने धोने का समय समाप्त हो गया है। अब हंसने और खुशी मनाने का समय आ गया है, क्योंकि बहुत दिन आप रो लिए। अब आपके दुश्मन रोएगा और आप खुशियां मनाएंगे। आपके दुश्मनों ने आपको बहुत परेशान किया है। आपने अपने जीवन में कितनी भी बड़ी परिस्थिति आ जाए, लेकिन आपने कभी भी भगवान से भरोसा नहीं उठने दिया। आप दिन रात यही सोचते थे कि आखिर एक ना एक दिन यह सब ठीक हो जाएगा, और आप जिस समय का का बेसब्र से इंतजार कर रहे थे, आखिरकार वह समय अब आ चुका है। अब शनिदेव जी ने दो बड़े फैसले सुनाए हैं। अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपका किस्मत हीरे मोती से भी तेज चमकेगा। अगले दस घंटे के अंदर एक अजीब घटना होने का संकेत मिला है। यह घटना आपकी जिंदगी में किसी अपने की वजह से होगी। यह घटना इतनी बड़ी होगी कि सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। दिमाग शांत करके पूरा वीडियो अकेले में देखें, क्योंकि यह बहुत बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है। पिछले पांच सालों से आपका इंतजार खत्म हो गया है। आज की वीडियो आपकी जन्म राशि और चंद्र राशि के आधार पर है, जो आपकी किस्मत बदल सकती है। यह वीडियो देखकर आप अपना जीवन बदल सकते हैं। अब आप धन से मालामाल हो जाएंगे। जी हां, ऐसी खुशखबरी आपको मिलने वाली है जो आपके जीवन को बदल देगी।
पिछले बारह सालों से आप बहुत परेशानियों का सामना कर रहे हैं, लेकिन अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब आपको संसार की सारी खुशियां मिलने वाली हैं। अब आप अपने जीवन में बहुत तरक्की करेंगे और बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे। जितना दुख और तकलीफ आपने सहे हैं, अब उतनी ही खुशी मिलेगी। आप मोहल्ले के सबसे अमीर इंसान बनने वाले हैं। ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। यह मौका आपका जीवन बदल देगा। आप बहुत भाग्यशाली हैं कि आपको इतना बड़ा अवसर मिला है। आप इस कलयुग के राजा बने बनेंगे। जो लोग आपकी परेशानी देखकर हंसते थे, वे अब आपके पैरों में गिर जाएंगे। आपको एक साथ पांच देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त हो चुका है। यह देवी देवता मिलकर आपको करोड़पति बनाना चाहते हैं। अब आपके पास इतना पैसा आएगा कि गिनते गिनते थक जाएंगे। आपका जीवन कमल की तरह खिल उठेगा। अगले दस घंटे के अंदर एक बड़ी घटना होगी जो आपका जीवन बदल देगी। देवी मां भद्रकाली आपके घर एक छोटे बच्चे के रूप में आएंगी और आपको मालामाल कर देंगी। लेकिन ध्यान रखें, घर की साफ सफाई अच्छे से होनी चाहिए। अगर घर गंदा रहेगा तो देवी मां नाराज हो जाएंगी और आपके घर के दरवाजे से ही लौट जाएंगी। इसलिए घर को साफ रखें ताकि आपके सपनों पर पानी ना फिर जाए। इस महत्वपूर्ण जानकारी के साथ अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो कृपया इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखें ताकि महादेव जी का आशीर्वाद आप पर बना रहे हैं। जी हां, आपके जीवन में ऐसा महापरिवर्तन होने वाला है जिसे देखकर आप और आपके आस पड़ोस के लोग भी हैरान हो जाएंगे। आपका किस्मत का पलटवार घोड़े से भी तेज रफ्तार से दौड़ेगा। आपकी राशि पूरे ब्रह्मांड की सबसे शक्तिशाली राशि बनने वाली है। अब आपके जीवन में ऐसा बड़ा चमत्कार होने वाला है कि आपको अपने आंखों पर यकीन नहीं होगा। दुश्मनों के साथ भी कुछ ऐसा अनहोनी घटित होने वाली है कि उनके छूट जाएंगे। महाबली बजरंग बली की आशीर्वाद से आपका जीवन में बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है। अगले दस घंटे में आपको कोई भी गलती नहीं करनी है। दो विशेष बातों का ध्यान रखना है, नहीं तो आपका पूरा परिवार रोड पर आ जाएगा। पहली गलती, कभी भी किसी दूसरे के भरोसे कोई काम शुरू ना करें। दूसरी गलती, आप बहुत जल्दी लोगों पर भरोसा कर लेते हैं, इससे बचे। प्रभु श्री राम के आशीर्वाद से आप बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे। आपको नौ देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होगा, जिससे आपका जीवन स्वर्ग से भी सुंदर होगा। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखें। यह वीडियो आपका जीवन बदल सकता है।
चौंकाने वाली खबर लेकर आए हैं। आपके जीवन में एक ऐसा व्यक्ति है जो आपको अंदर से खोखला कर रहा है और जान से मारना चाहता है। यह व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि आपका ही अपना है। इस व्यक्ति की पहचान करना और उसे सावधान रहना बहुत जरूरी है, अन्यथा आपका जीवन बर्बाद हो सकता है। इसके बारे में पूरी जानकारी हम देंगे, लेकिन पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में जय मां शेरावाली और जय मां भवानी जरूर लिखें। मुझे यह सच्चाई बतानी पड़ी क्योंकि ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने ऐसा आदेश दिया है। आपके जीवन में एक बड़ा संकट आने वाला है और आपको 10 घंटे के अंदर उपाय करना होगा। इस उपाय के बाद आपका भाग्य बदल जाएगा और आपको कई बड़ी खुशखबरियां मिलेंगी। वीडियो को अंत तक देखें और सतर्क रहें। आपकी कुंडली में धन प्राप्ति का योग बन चुका है और आपका जीवन जल्द ही बदलने वाला है। कसम गंगा मां की, अगर यह भविष्यवाणी गलत साबित हुई तो मैं 51 लाख रुपए का इनाम दूंगा। आपके जीवन में एक देवी प्रसन्न हो चुकी है और अब वह आपको करोड़पति बना देगी, लेकिन आपको एक गलती से बचना है। आपके जीवन में जो भी दुख, तकलीफ और परेशानी है, उसका कारण यह है कि आपसे अनजाने में एक बड़ा पाप हो गया है। इसी कारण से आपको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन अब चिंता की कोई बात नहीं है। इस वीडियो में हम आपको सभी समस्याओं का समाधान बताएंगे। मैं देख रहा हूं कि कई बार आपके ऊपर एक व्यक्ति ने जानलेवा हमला किया है, लेकिन देवी की कृपा से आप सुरक्षित रहे हैं। यह देवी हमेशा आपके साथ रहती है और आपकी रक्षा करती है। आपके घर में थोड़ी सी खुशियां इसी देवी की कृपा से बची हैं, इसलिए इस देवी को नाराज मत करना, वरना बाकी खुशियां भी खत्म हो जाएंगी। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया लाइक करें और जो भी महादेव जी के सच्चे भक्त हैं उनसे निवेदन है कि कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव 5 बार लिखें। महादेव जी की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहेगी और आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। बहुत सालों बाद आपके घर में यह देवी प्रवेश करने वाली है और आपकी खोई हुई खुशियां वापस आएंगी। पिछले 5 सालों से आप बहुत परेशान हैं, लेकिन अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब आपके जीवन में सबसे बड़ी खुशखबरी आने वाली है। आपको एक साथ 5 बड़ी खुशखबरी मिलेगी जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। राज तिलक अब आपके माथे पर लगने वाला है और चारों तरफ आपकी चर्चा होगी। लोग जो आपसे बात करना पसंद नहीं करते थे अब आपके कदमों में होंगे। अब आपकी किस्मत चीते की तरह छलांग लगाएगी। यह मौका हाथ से जाने मत देना, वरना जीवन भर पछताओगे। अब आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुल चुका है। आपको 10 बड़ी खुशखबरी मिलेगी। अगर यह भविष्यवाणी गलत हुई तो मैं जीवन भर आपकी गुलामी करूंगा। आपका भाग्य अब चमकने वाला है और कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती। पिछले 5 सालों के दुखों के बाद अब आपको 1000 गुना ज्यादा सुख मिलेगा।
भगवान के घर देर होती है पर अंधेर नहीं। अब आपको सब्र का फल मिलेगा और आपकी किस्मत चमक उठेगी। अगले सात जन्मों तक आप यह खुशखबरी नहीं भूल पाएंगे। यह एक देवता परछाई बनकर आपके साथ घूम रहा है, क्योंकि यह देवता आपको कुछ देना चाहता है। अब खुशियां मनाने का समय आ चुका है, क्योंकि यह देवता आपको धन से मालामाल कर देगा। जी हां, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। बता दें, कलयुग में पहली बार ऐसा बड़ा चमत्कार होने वाला है। यह देवता का साया जीवन भर अब आपके ऊपर रहेगा और आपको एक साथ पांच बड़ी खुशखबरी देगा। जो लोग इसे मजाक समझ रहे हैं उन्हें बता दूं कि यह कोई मजाक नहीं है। इसे मजाक समझने की भूल मत करना, वरना जिंदगी भर रोना पड़ेगा। यह आपका आखिरी मौका है, जीवन में फिर ऐसा मौका नहीं मिलेगा। ब्राह्मण ने जो लिखा है वही होगा, लेकिन इसके लिए आपको कर्म करना होगा। अगर आप कर्म करेंगे तो आपका भाग्य आपके पास आएगा, अगर कर्म नहीं करेंगे तो आपका भाग्य भी आपसे दूर चला जाएगा। कर्म करने से आप वह भी हासिल कर सकते हैं जो आपके किस्मत में नहीं लिखा है। आपके पास सिर्फ दस घंटे का समय है। इस समय का सही उपयोग करें तो आप राजा बन जाएंगे, गलत काम करेंगे तो भिखारी बन जाएंगे। अगले दस घंटे तक आपको कौन कौन से कार्य करने हैं, कौन कौन सी सावधानी बरतनी है और कौन कौन सी गलतियों से बचना है, यह सब हम आपको बताएंगे। आखिर कौन है यह देवता जो आपकी परछाई बनकर घूम रहा है और आपसे क्या चाहता है? बता दें, जो जैसा कर्म करता है उसे वैसा ही फल मिलता है। अच्छे कर्म करने वालों के साथ महादेव जी रहते हैं। आपने भी अच्छे कार्य किए हैं, लोगों की मदद की है और भगवान पर विश्वास रखा है, इसीलिए महादेव जी आपके साथ परछाई बनकर रहते हैं। महादेव जी ने आपके लिए बहुत बड़ा फैसला लिया है। आपने अपने जीवन में बहुत गरीबी और दुख झेले हैं, लेकिन अब समय बदलने वाला है। महादेव जी के आशीर्वाद से आप करोड़पति बनने वाले हैं, लेकिन इसके लिए आपको पूरा वीडियो आखिरी तक देखना होगा। महादेव जी के आशीर्वाद से आपका घर धन दौलत से भर जाएगा। ध्यान रखें, अगले दस घंटे तक किसी से भी लड़ाई झगड़ा नहीं करना है और अपना दिमाग शांत रखना है। अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो महादेव जी आपसे नाराज हो जाएंगे और आपके सपनों पर पानी फिर जाएगा। हो जाइए तैयार, क्योंकि अब आपके माथे पर राज तिलक लगने वाला है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, आपके माथे पर राज तिलक लगने वाला है, क्योंकि आपकी कुंडली में महापरिवर्तन हो चुका है। अब हर घर में आपकी जीत की चर्चा होगी और जश्न मनाया जाएगा। ऐसा बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होने जा रहा है। यह बात घर से बाहर नहीं जानी चाहिए, नहीं तो आपके सपनों पर पानी अप सकता है। अब आपको नींद से जागना होगा और आंख कान खोलकर रखना होगा, क्योंकि आपके जीवन में जो गलतियां हुई हैं वह अब नहीं होनी चाहिए। बता दें, अगले दस घंटे में आपका ढंका बजने वाला है और चारों तरफ ढोल नगाड़ा सुनाई देगा। ऐसा भयंकर तूफान आपके जीवन में आने वाला है। यह वीडियो आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल देगा। आपका किस्मत घोड़े की रफ्तार से दौड़ेगा।
भगवान श्री गणेश और धन के देवता भगवान कुबेर महाराज के आशीर्वाद से आपके जीवन में तीन बड़ी खुशखबरी दस्तक देने वाली है। आपका जीवन स्वर्ग से भी सुंदर हो जाएगा। अब सब्र का फल मिलने वाला है। जिस चीज का बेसब्री से इंतजार था वह अब आपको मिलने वाला है। निवेदन है कि वीडियो को अकेले में देखें, यह वीडियो आपका तकदीर बदल देगा। कदम कदम पर आपको बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेगी। दुश्मन बहुत बड़े बड़े हथकंडे अपना रहे हैं ताकि आपका जिंदगी बर्बाद हो सके। कोई भी फैसला अपने मन से लेना है, किसी की बातों में नहीं आना है। अगर आप चाहते हैं कि जीवन में कोई परेशानी ना हो तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें, आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। आज आप बहुत सारी ऊर्जा और विचारों से घिरे रहेंगे, जो कि आपको थोड़ी भ्रमित कर सकते हैं। हालांकि आपको काम में सफलता मिलेगी और हर विचार में आपकी रुचि भी बनी रहेगी। आज आपको कुछ नया सीखने या नया काम करने की इच्छा हो सकती है और आप अच्छी खबर की उम्मीद भी करेंगे। किए गए कामों में सफलता पाने में थोड़ा विलंब हो सकता है, लेकिन अंततः सफलता मिल जाएगी। आप जो भी खरीदारी करना चाहेंगे उसे कर सकते हैं और समय का सही उपयोग करके बड़े काम भी निपटा सकते हैं। प्रेम और रोमांटिक संबंधों के लिहाज से समय अच्छा रहेगा। परिवार में कोई कठिन स्थिति को सुलझाने की कोशिश करेंगे तो सफल हो सकते हैं और वह भाइयों से भी मदद मिलेगी। प्रेमी से मुलाकात होने की संभावना है और भाई बंधु और पड़ोसियों के साथ भी अच्छे संबंध रहेंगे। आर्थिक लाभ तो होंगे लेकिन सीमित रहेंगे। सार्वजनिक मान सम्मान भी मिलेगा और मन में प्रसन्नता बनी रहेगी। आज एक खास सलाह यह है कि किसी बात पर ज्यादा भावुक होकर प्रतिक्रिया देने से आपकी छवि पर असर पड़ सकता है। अगर आपको किसी कठिन निर्णय का सामना करना पड़े तो उसे आत्मविश्वास के साथ लेना बेहतर रहेगा। लव लाइफ के नजरिए से आज आप अपने प्रेमी जीवन साथी के साथ शाम का समय आनंददायक तरीके से बिताएंगे। प्रेम और सम्मान में वृद्धि होगी और दाम्पत्य जीवन मजबूत होगा। करियर की दृष्टि से आपकी वित्तीय स्थिति अच्छी रहेगी और आप निवेश करने पर विचार कर सकते हैं। नौकरी में आपकी मेहनत का अच्छा परिणाम मिलेगा और विद्यार्थी भी अपनी मेहनत के अनुरूप सफलता प्राप्त करेंगे। परीक्षा या प्रतियोगिता में तनाव से राहत मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज आपका दिन उत्साही और ताजगी से भरा रहेगा। आज आपको नियमित कार्य से हटकर किसी बड़े काम में सफलता मिल सकती है, इसीलिए किसी योजना में जल्दबाजी से बचे। आपको मित्र और परिवार का पूरा समर्थन मिलेगा और परिस्थितियों में बदलाव महसूस होगा। चंद्रमा आपके लिए सुखद रहेगा और लोगों के सामने आपकी अच्छी छवि बनेगी। आपकी रचनात्मकता दो को आकर्षित कर सकती है और आप अपनी बात को ठीक से कह सकेंगे। आज आपका जीवन सामान्य और सहज रहेगा, जो कि आपके लिए अच्छा संकेत है। माता से मदद मिल सकती है और आपके साथ घूमने का प्लान बना सकते हैं।
आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव बना रहेगा और नए वस्त्रों पर खर्च हो सकता है। आपकी सेहत सामान्य रहेगी और किसी अजनबी के कारण आपका मूड अच्छा हो सकता है। घर में सुख और समृद्धि बढ़ेगी और सामाजिक प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। महत्वपूर्ण नजदीकी रिश्तों में मजबूती आएगी और कुछ आवश्यक बदलाव भी हो सकते हैं। रिश्तों की समस्याओं का समाधान होगा और पार्टनर व के साथ रोचक बातचीत हो सकती है। धार्मिक या राजनीतिक घटनाओं से भी आपको लाभ हो सकता है। आज की विशेष सलाह है कि आप घर परिवार के मामलों की बजाय अपने कार्य क्षेत्र में अपनी ऊर्जा लगाएं। इससे आपको अधिक लाभ हो सकता है। कामकाज या नौकरी में आज कुछ नया शुरू करने की बजाय वर्तमान योजनाओं पर ध्यान दें। जल्दबाजी या अत्यधिक उत्साह से बचे और तनक मिजाजी से दूर रहे, यही आपके हित में रहेगा। लव लाइफ में अपने अहंकार को नियंत्रित रखें, वरना छोटी मोटी बातों से प्रेम संबंधों में तनाव आ सकता है। करियर के संदर्भ में आज पैसा आ सकता है और जाएगा भी, लेकिन निवेश से बचे और लापरवाही ना करें। विद्यार्थी किसी भी तरह के व्यर्थ के समय से बचे और पढ़ाई पर ध्यान दें, क्योंकि दबाव अधिक रहेगा और मेहनत की आवश्यकता होगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से थोड़ा उतार चढ़ाव रह सकता है, इसलिए मौसम से सावधान रहें और थकान या बेचैनी से बचने के लिए सतर्क रह। आज आप अपने काम के प्रति पूरी तरह समर्पित रहेंगे और आपके जुनून का स्तर ऊंचा रहेगा। अचानक होने वाले कुछ काम आपके लिए बड़ा फायदा देने वाले साबित हो सकते हैं। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं तो मी आपकी मदद करेंगे। आज अपने प्रयासों में पूरी मेहनत करें, क्योंकि सफलता मिलने के अच्छे संकेत हैं। यदि आप नौकरी में प्रमोशन के लिए अपने अधिकारियों से बातचीत करना चाहते हैं तो यह दिन आपके लिए अनुकूल हो सकता है। नौकरी, व्यवसाय और प्रेम संबंधों में बड़े परिवर्तन संभव हैं। आज आपको अचानक प्रेम प्रस्ताव या उपहार मिलने की संभावना है और आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता, किसी निवेश से भी लाभ हो सकता है या नया ऑफर मिल सकता है। अगर आप किसी लत से छुटकारा पाने की कोशिश कर रहे हैं तो सफलता मिलने की संभावना है। कई लोग आपकी मदद करेंगे और आपको सीधा फायदा होगा। जमीन जायदाद के मामलों में भी लाभ हो सकता। रिश्तों और पैसे को लेकर आप संवेदनशील रह सकते हैं। आप अपनी जीवन शैली में बदलाव करने पर विचार कर सकते हैं। कोर्ट कचहरी के मामलों में भी सतर्क रहे, क्योंकि आप उलझ सकते हैं। लव लाइफ में आपके प्रेम संबंध गहरे होंगे और आप गहरी अमिता महसूस करेंगे। कामुकता भी चरम पर रहेगी और पुराने विवाद आज सुलझ सकते हैं। करियर के लिहाज से आपकी वित्तीय स्थिति अच्छी रहेगी और नौकरी में सफलता मिलेगी। अधिकारियों की प्रशंसा भी मिलेगी और व्यवसाय में लाभ होगा। विद्यार्थी भी अपनी पढ़ाई और प्रतियोगिता में सफलता प्राप्त करेंगे। शिक्षक भी आपकी मेहनत से प्रसन्न रहेंगे। स्वास्थ्य के मामले में कमर या पीठ में समस्या हो सकती है।
आज आपके स्वभाव में संकोच, कमजोरी और आत्मविश्वास की कमी महसूस हो सकती है। दिन तनावपूर्ण हो सकता है और आप भीड़भाड़ वाले स्थानों या किसी कमरे से दूर रहने की कोशिश करेंगे। आज आपके मन में परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर किसी प्रकार का भय या संदेह रह सकता है, विशेषकर नौकरी और परिवार के भविष्य को लेकर। हालांकि आज का दिन सोच विचार के लिए उपयुक्त नहीं है, इसलिए आप इस पर विचार करते समय हर पहलू पर ध्यान दें और जरूरत पड़ने पर परिवार के सदस्यों से सलाह लें। आज किसी भी बड़े कदम को, चाहे वह नौकरी, व्यापार या प्रेम संबंधों में हो, टालना बेहतर रहेगा। प्रेम और संबंधों के मामले में भी आज का दिन विशेष नहीं रहेगा और आप किसी काम में मन नहीं लगाएंगे। एकाग्रता की कमी महसूस कर सकते हैं, इसलिए सहज रहकर भावुकता से बचे। कोर्ट कचहरी के मामलों में भी सावधानी भर करते और फालतू कामों में समय ना गंवाएं। विशेष सलाह है कि आज चीजों को जैसी भी हैं वैसी ही स्वीकार करें और तनाव से बचे। अपना दृष्टिकोण लचीला रखें और जिस काम में भी लगे रहे उस पर पूरा ध्यान केंद्रित करें। उग्रता और आक्रामकता से दूर रहे, अन्यथा नुकसान हो सकता है। विनम्रता से सफलता पाने की संभावना अधिक होगी। लव लाइफ के संदर्भ में आज आप अपने जीवन साथी की बातों को मानेंगे, जिससे आपको समर्थन मिलेगा और आपके संबंध अच्छे बने रहेंगे। करियर के दृष्टिकोण से आपकी वित्तीय स्थिति थोड़ी कमजोर रह सकती है। आमदनी की तुलना में खर्च अधिक हो सकता है। नौकरी का माहौल भी तनावपूर्ण और निराशाजनक हो सकता है, जिससे आपका काम प्रभावित हो सकता है। मेहनत अधिक करनी पड़ेगी, इसलिए धैर्य रखें। विद्यार्थी यदि एकांत में पढ़ाई करें तो परीक्षा या प्रतियोगिता में बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज आपका स्वास्थ्य थोड़ा कमजोर रह सकता है। ब्लड प्रेशर में उतार चढ़ाव हो सकता है और हल्का सिर दर्द भी हो सकता है, इसलिए अपनी सेहत का ध्यान रखें और चोटों से बचें। आज आप अपनी इच्छा शक्ति, आत्मविश्वास और कठिन परिश्रम से सफलता प्राप्त करेंगे। आज आपको लाभ होगा और आपकी समृद्धि में वृद्धि होगी, जिससे आप पूरे दिन प्रसन्न रहेंगे। आज आपको एक बड़ा उपहार मिल सकता है। आप अपनी नकारात्मक भावनाओं को भी छुपा सकेंगे, लेकिन किसी अवसर का लाभ उठाने के लिए धैर्य रखना होगा। योजनाओं में बदलाव करके आप अधिक लाभ उठा सकते हैं। चंद्रमा के लाभ भाव में होने से आपकी वित्तीय स्थिति पहले से बेहतर हो सकती है। थोड़ी सोच समझकर निर्णय लेने से आपको फायदा होगा। अचानक धन लाभ और व्यवसाय या नौकरी में सफलता के योग्य है। आप मांगलिक प्रसंगों में शामिल हो सकते हैं और स्त्री मित्रों, पत्नी या पुत्र से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। विवाह संबंधी समस्याओं का समाधान भी हो सकता है और पर्यटन के अवसर बन सकते हैं।
परिवार में सुख शांति का माहौल रहेगा और आपकी सारी मुश्किलें दूर हो जाएंगे। विशेष सलाह है कि अपनी जिद और भावुकता पर नियंत्रण रखें और खुद पर संयम बनाए रखें। किसी भी काम में हस्तक्षेप ना करें और केवल अपने काम पर ध्यान दें। पैसे के निवेश या प्रस्तावों में जल्दबाजी से बचें। लव लाइफ में अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ मीठी बातें करने से संबंध मधुर रहेंगे। दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा और आप जीवन साथी को भेंट देने की कोशिश करेंगे। करियर में आपकी वित्तीय स्थिति अच्छी रहेगी, लेकिन निवेश या नई खरीदारी से बचे। नौकरी में भी दिन अच्छा रहेगा और पदोन्नति के योग्य बन सकते हैं। विद्यार्थी अपनी प्रतिभा का अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं और पढ़ाई में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। आज आप अनाथालय में अन्न का दान करें। कर्म भाव में चंद्रमा होने से आज का दिन अच्छा रहेगा। अगर आप अपना व्यवसाय करते हैं तो आज सफलता मिलने की संभावना है। नौकरी पेशा लोगों को अधिकारियों से कुछ समस्याएं हो सकती हैं। माता पिता के प्रति समर्पित रहेंगे और परिवार के साथ समय बिताएंगे। संतान और भाइयों से भी मदद मिलेगी। ऑफिस में सहकर्मी आपकी सहायता कर सकते हैं और विपरीत लिंग के लोग भी आपके पक्ष में हो सकते हैं। परिवार और जमीन जायदाद के मामलों पर ध्यान दें। मानसिक रूप से भी किसी बोझ से राहत मिलेगी। सामाजिक कार्यों में भी सफलता मिलेगी और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। नए अनुबंध और केंद्र या राज्य सरकार के किसी संस्थान से कार्य के लिए दिन शुभ रहेगा। कुल मिलाकर आज कामकाज में प्रगति होगी। आज आपकी विशेष सलाह है कि दूसरों की सलाह के उलझन में ना फंसे, खुद पर विश्वास बनाए रखें और अपने निर्णय खुद लें। यह आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचने में मदद करेगा। मित्रों के साथ रिश्तों में संदेह ना रखें, यही आपके हित में रहेगा। लव लाइफ के मामले में आप आज अपने जीवन साथी के प्रति समर्पित रहेंगे। आपका वैवाहिक जीवन सुखद रहेगा और आप कहीं घूमने जा सकते हैं। करियर के दृष्टिकोण से आज आपकी आमदनी अच्छी होगी और पैसों की स्थिति भी मजबूत रहेगी। नौकरी में सफलता प्राप्त होगी और पदोन्नति या वेतन वृद्धि के अवसर बन सकते हैं। नई नौकरी के अवसर भी मिल सकते हैं। अधिकारियों से टकराव से बचे। विद्यार्थियों को उनकी मेहनत का उचित फल मिलेगा और परीक्षा या प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन शाम को थकान महसूस हो सकती है। दिन के बीच में आराम करें और अपनी सेहत का ध्यान रखें। आज लक्ष्मी नारायण मंदिर में इत्र का दान करें। चंद्रमा के शुभ प्रभाव से बिजनेस में लाभ हो सकता है। लेखन और ग्लैमर से जुड़ी गतिविधियों में सफलता मिलने के योग हैं।
आय बढ़ेगी और विपरीत लिंग के लोग आपके पक्ष में रहेंगे। पुरानी वस्तु खरीदने का अवसर भी मिल सकता है। अविवाहित लोगों को विवाह का प्रस्ताव मिल सकता है। सरकारी कर्मचारियों को लाभ हो सकता है और शैक्षणिक कार्य में रुचि बढ़ सकती है। घर में जश्न का माहौल बनेगा। ऑफिस में काम समय पर पूरा करने से सराहा जाएगा। सामाजिक कामों में भी सफलता मिलेगी। मानसिक थकान से बचने के लिए तनाव मुक्त रहे और सकारात्मक सोच बनाए रखें। जोखिम और जमानत के मामलों से दूर रहे और अपनी बातें किसी से साझा ना करें। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आपके और आपके जीवन साथी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, लेकिन संवेदनशीलता और भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा। करियर में आज आपकी आय सीमित रहेगी और खर्चा अधिक हो हो सकता है नौकरी में काम का दबाव रहेगा। विद्यार्थियों को पढ़ाई में अधिक दबाव का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए योजना बनाकर पढ़ाई करें। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से तनाव और क्रोध से बचें, अन्यथा यह स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। आज किसी अपंग व्यक्ति की मदद करें। आज का दिन सामान्य रहेगा। आपके आसपास की स्थिति अनुकूल रहेगी और आपकी इच्छाएं पूरी होंगी। दूर से अच्छी खबर मिलने की भावना है। आज आपको किसी नए प्रस्ताव के लिए तैयार रहना होगा, लेकिन उसे स्वीकार करने से पहले पूरी तरह से विचार कर लें। आपके अटके हुए पैसे भी वापस मिल सकते हैं। चंद्रमा का गोचर आपके पांचवें भाव में शुभ रहेगा और इससे अच्छे बदलाव हो सकते हैं। आप अपने काम को बेहतर तरीके से करने की कोशिश करेंगे और नई योजनाएं भी बना सकते हैं। अपोजिट जेंडर की ओर आपका ध्यान भटक सकता है और आकर्षण बढ़ सकता है। आप लव प्रपोजल देने का मन बना सकते हैं। व्यवसाय भी सामान्य रहेगा और आपको नया सीखने का मौका मिल सकता है। आज आपका आकस्मिक धन खर्च भी हो सकता है, लेकिन के साथ संबंध बेहतर रहेंगे। संतान के दायित्व पूरे होंगे और आप नए काम की शुरुआत भी कर सकते हैं। आपके लिए सलाह है कि व्यक्तिगत रिश्तों पर जोर देने के बजाय सामूहिक और सामाजिक संबंधों पर ध्यान दें। गोचर कुंडली में अन्य ग्रहों के प्रभाव से आपके मन में कई विचार चल सकते हैं, इसलिए किसी भी बात को गंभीरता से ना लें और ना ही निजी स्तर पर किसी से बात करें। लव लाइफ के संदर्भ में अत्यधिक संवेदनशीलता और भावुकता आपके संबंधों को प्रभावित कर सकती है। खुद पर नियंत्रण रखें, वरना मन के तनाव का असर रिश्तों पर पड़ सकता है। करियर के संदर्भ में आज आपकी आय सीमित रहेगी। आपको अचानक लाभ और हानि भी हो सकती है। नौकरी में कड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है और काम का बोझ बढ़ सकता है, इसलिए समय प्रबंधन पर विशेष ध्यान दें। विद्यार्थियों को कठिन परीक्षाओं और प्रतियोगिताओं में सफलता मिलेगी। पढ़ाई में मन लगेगा और आपकी लेखनी और वाणी से अच्छा प्रदर्शन होगा।
स्वास्थ्य के संदर्भ में आपकी सेहत घबराहट, तनाव और नींद की कमी से प्रभावित हो सकती है। बीच-बीच में आराम करना फायदेमंद रहेगा। आप आज अपनी भावना और कल्पनाओं में व्यस्त रहेंगे। व्यापार और नौकरी में आपको सफलता मिलेगी। अगर आप नौकरी या व्यवसाय में बदलाव के लिए प्रयासरत हैं तो आज आपको वांछित सफलता मिल सकती है। आज आपको सभी प्रयासों में सफलता मिल सकती है और मेहनत के मुताबिक अच्छे नतीजे मिलेंगे। आपकी ऊर्जा भी बढ़ी रहेगी और आप खरीदारी करने का मन बना सकते हैं। चंद्रमा के प्रभाव से कई काम समय पर पूरे हो सकते हैं और आपको सहयोग भी मिलेगा। विवादों को सुलझाने में भी सफलता मिलेगी। ध्यान रखें कि नजदीकी रिश्तों पर ध्यान दें, क्योंकि नए दोस्त बन सकते हैं और यात्रा का भी योग है। नए विचार आपके दिमाग में चलते रहेंगे और लोग आपके प्रति आकर्षित रहेंगे। के साथ समय बिताने का अवसर निकालें और भागीदारी से लाभ हो सकता है। सार्वजनिक जीवन में मान सम्मान मिल सकता है और धार्मिक आयोजनों में भी शामिल होने का मौका मिलेगा। आपके लिए सलाह है कि अनजान लोगों पर विश्वास न करें, क्योंकि धोखा हो सकता है। रिश्तेदारों, प्रेमी और करीबी लोगों के साथ विनम्रता से बात करें, क्योंकि छोटी बात पर कहां सुनी हो सकती है। लव लाइफ में आपके प्रेमी या जीवन साथी के प्रति भावनाएं गहरी होंगी, लेकिन इन्हें व्यक्त करने में मुश्किल हो सकती है। खुले मन से बात करें, इससे आपके संबंध अच्छे रहेंगे। करियर में आपकी आय अच्छी रहेगी और आप पैसे निवेश करने का मन बना सकते हैं। व्यापार का विस्तार भी हो सकता है और नौकरी में दिन अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों को पढ़ाई में मन लगेगा और परीक्षाओं में सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से दिन भर आपकी सेहत सामान्य रहेगी, लेकिन सुबह थोड़ी बेचैनी और शाम को थकान हो सकती है। आज आपको अपनी बातचीत और व्यवहार में विनम्रता बनाए रखनी होगी। चंद्रमा आपकी राशि से अष्टम भाव में है, जिससे कई ग्रहों का प्रभाव रहेगा। पैसे के मामले में सतर्क रहे और जीवन के किसी भी क्षेत्र में बदलाव हो सकता है। आपके विचारों में भी द्वंद्व और भ्रम की स्थिति हो सकती है। आज आपके तेवर आक्रामक हो सकते हैं, जिससे परेशानी हो सकती है। कामकाज और वाहन चलाते समय सावधान रहे, चोट लगने के योग्य हैं। लव लाइफ में अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ विवाद हो सकता है, इसलिए सावधान रहे। करियर में आज पैसों के फैसले किसी और द्वारा लिए जा सकते हैं। आपको पी के मामले में सतर्क रहना होगा, खासकर क्रेडिट कार्ड का उपयोग करते समय। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, लेकिन मेहनत की जरूरत पड़ेगी। भाग्य का साथ मिलेगा, लेकिन स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से मौसम का प्रभाव रह सकता है। गले, कान और दांतों में समस्या हो सकती है। आज समय सकारात्मक रहेगा। आपके अधिकांश काम समय से पहले पूरे हो सकते हैं और रुका हुआ पैसा मिल सकता है। चंद्रमा के प्रभाव से आप व्यस्त रह, लेकिन धन और सम्मान प्राप्त होगा।
पुरानी समस्याएं हल हो सकती हैं और आर्थिक लाभ की संभावना है। परिवार के साथ खुशहाल समय बिताने का मौका मिलेगा। लव लाइफ के लिए दिन अच्छा रहेगा। ध्यान रखें कि खुद को जरूरत से ज्यादा महत्व देने से बचे और किसी की आलोचना से बचे। करियर में आपकी आय जरूरतों की पूर्ति के लिए पर्याप्त रहेगी, लेकिन काम का दबाव रहेगा। अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। विद्यार्थियों को पढ़ाई में दबाव का सामना करना पड़ेगा, इसलिए एकाग्रता बनाए रखें। स्वास्थ्य में पीठ, कमर और सिर में दर्द हो सकता है। आपके राशि से दूसरे भाव में चार ग्रहों की ऊर्जा सकारात्मक रहेगी, जिससे पैसों की स्थिति में सुधार हो सकता है। आज अचानक धन लाभ के अवसर उत्पन्न हो सकते हैं। आपकी मेहनत आने वाले दिनों में महत्वपूर्ण साबित होगी और आप कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारियां भी ले सकते हैं।